आज हम चैप्टर फाइब के कुछ रांसर्स लर्ण करेंगे कल मैंने आपको वर्ड मीनिंग्स और बुक की एक्सेसेज आपकी नोट बुक में करने के लिए दी थी आज हम चैप्टर फाइब के कुछ नांसर्स लर्ण करेंगे फर्स्ट कुछ रांसर्स क्या है वाट इस रीक्रियेशन रीक्रियेशन क्या होता है तो रीक्रियेशन की हिंदी क्या होती है मनुरंजन मनुरंजन क्या होता है We have fun when we do things which we enjoy This is called recreation क्या है एक बाद 12 रीट करते हैं We have fun when we do things which we enjoy This is called recreation तो जब हम उन चीजों को करते हैं जिने करने में हमें मज़ा आता है जब हम उन चीजों को करते हैं जिने करने में हमें मज़ा आता है उसको ही हम मनुरंजन कहते हैं क्या कहते हैं? मनुरंजन तो वाट इस रीट क्रियेशन? We have fun when we do things which we enjoy This is called recreation Next, what games do you play in the school? स्कूल में आप कौन से गेम खेलते हैं? तो कौन-कौन से गेम खेलते हैं आप स्कूल में? We play many games in the school such as crossword, quiz, cricket, krokro, etc. हम अपने स्कूल में बहुत सारे गेम्स खेलते हैं जैसे crossword, quiz, cricket, krokro, etc. आपको इसे भी गेम्स लिख सकते हैं मैंने 4 लिखे हैं आपको इसे भी और गेम्स लिख सकते हैं तो हम स्कूल में कौन-कौन से गेम्स खेलते हैं? Crossword है, दमशराज है, यह quiz है, cricket है, krokro है, badminton है, basketball है, football है तो बहुत सारे गेम्स हम लिख सकते हैं तो what games do you play in the school? We play many games in the school such as crossword, quiz, cricket, krokro, etc. Next, which is the best way to solve quarrels while playing? हम जब खेलते हैं, कोई भी गेम खेलते हैं तो क्या होता है? कभी-कभी आपस में बच्चे क्या करते हैं? गेम को खेलने में लडने लगते हैं गेम के खेलते बीच वो आपस में लडने लगते हैं तो इस question में यहीं पूचा जा रहा है कि खेलते समय जब जगड़ा हो जाता है तो उच जगड़े को सुलजाने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? या सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? तो क्या है? जगड़ा हो गई ने और गेम हमारा अच्छे से चलेगा तो क्या है? The best way to solve quarrels is to follow the rules of the games strictly अगें रीट करते हैं The best way to solve quarrels is to follow the rules of the games strictly Next, what is a fair? What is a fair means? मेला क्या है? The place where we enjoy gaming, rides and food is called fair तो एक ऐसी जगे जहां पर क्या हम enjoy करते हैं? बहुत सारे game का मज़ा लेते हैं rides का मज़ा लेते हैं खाने का मज़ा लेते हैं ऐसी जगे को हम मेला कहते हैं अब इसके आगे और क्योश्य लिखा हुआ था कि ride two lines हमें जिस मेले को हम घूम कर आए हैं या जिस मेले में हम घूमने गए हैं कभी हमें उस मेले के बारे में two lines लिखनी हैं अगर आप गए हूँ आपको पता हो उस मेली का नाम तो आप उस पर two lines लिख सकते हैं वरना इस question को इतना ही लिख लिजे क्या है? What is fair? The place where we enjoy gaming, rides and food is called fair Next, describe a circus आपको सरकस के बारे में लताना है कि सरकस क्या होता है A circus is a place where different types of performers amuse people by their amazing acts तो सरकस एक ऐसी जगे होती हैं जहां पर बहुत सारे performers जैसे जोकर होता है और आपके टाइटलों पॉकर सोते हैं या इक्रोबैट सोते हैं या जगलर सोते हैं तो ये सारे circus के क्या होते हैं? Performers होते हैं Performers means stage पर प्रफॉर्म करने वाले तो ये क्या करते हैं? ये अपने amazing acts से बहुत सारे हसी दिलाने वाले कामों से लोगों का मनुरंचन करते हैं लोगों का मज़ा करते हैं इनको देखकर लोगों को क्या होता है? मज़ा आता है, हसी आती है और ये अपने ऐसे से acting करते हैं ऐसे से काम करते हैं कि इनको देखने वाले लोग क्या करते हैं? हसते हैं हसते हैं और मज़ा करते हैं, enjoy करते हैं तो circus is a place where different types of performers amuse people by their amazing acts तो ये हैं आपके chapter 5 के 5 question answers कितने हैं? 5 अब आपको हूँ वक्ते हैं इन question answers को अपनी note book में note करना है साथ के साथ note करते समय आपको इन सारे question answers को learn भी करना है, English में किस में learn करना है? English में, और note book में भी आपको English में ही लिखने है बस आपको इनकी Hindi पता होनी चाहिए इसलिए मैंने आपको Hindi में भी बताए है लेकिन आपको इनकुष नसस को English में लंग करना है और अपनी Notebook में सुन्द सुन्द राइटिंग में लोड करना है अब हम next class में chapter 6 रीट करेंगे जब तक आप अपने chapter 5 को अच्छे से लीट कर लीचे में अपने करेंगे